राधे राधे दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज की हमारी कहानी का नाम है तिरस्कार। दामाद बाबू, ये तो अच्छी बात नहीं हुई कि आप अपने परिवार के साथ रहते हैं और हमारी लड़की को घर से नहीं निकलने देते। आप अपने पिता की फिक्र करते हैं, वो अच्छी बात है, पर इन सब के चक्कर में आप हमारी लड़की को मायके क्यों नहीं आने देते। इस सब के बाद अगर सुषमा आपसे नाराज नहीं होगी तो वो और क्या करेगी, बोलिए। माला जी फोन पर अपने दामाद विजय से कहती है। विजय बोला, मम्मी जी मैं आपकी बात समझ रहा हूँ, पर आप मेरी भी तो मजबूरी समझिए। काश मेरी माँ जिंदा होती तो सुषमा को हर वक्त बाबूजी की देखभाल नहीं करनी पड़ती और ना ही अपना मन मारना पड़ता। वैसे भी अभी दो महीना पहले ही तो मैंने इसी वजह से छुट्टी ले ली थी और वो आप लोगों से मिलकर आई थी। मैं दफ्तर के काम से अक्सर शहर से बाहर रहता हूँ और ऐसे में सुषमा अगर मायके चली जाएगी तो, तो बाबूजी अकेले घर में हो जाएंगे और अब तो उनकी तबीयत भी ठीक नहीं रहती है। किसी न किसी का घर में रहना भी तो जरूरी है। माला जी बोली, छोड़िए, आपसे तो कहना ही बेकार है। मैं समधी जी से ही बात करूंगी कि थोड़े दिन के लिए वो तीर्थ करने के लिए बाहर चले जाए, ताकि मेरी बेटी कम से कम कुछ दिन तो हमारे पास आकर रहे। उनके चक्कर में क्या मेरी बेटी अब जीना छोड़ दे। इतना कहकर माला जी ने गुस्से में फोन रख दिया। अगले दिन विजय टूर से वापस घर आया तो घर में प्रवेश करते ही उसकी पत्नी सुषमा बोली, क्या तुम्हारी मेरी माँ से बात हुई थी? विजय बोला, अरे तुम्हें तो सब पता होता है, फिर हमसे क्यों पूछ रही हो? सुषमा बोली, क्या तुम मेरी माँ को झूठा दिलासा भी नहीं दे पाए कि हाँ ठीक है, मैं सुषमा को मायके भेज दूंगा। विजय बोला, घर वापस आया नहीं कि तुम फिर से शुरू हो गई। अरे बाहर से आया हूँ, कम से कम चाय पानी तो पूछ लो। और ये मम्मी जी भी ना, जब उन्होंने हमसे बात कर ही ली थी तो तुम्हें बताने की क्या जरूरत थी? सुषमा बोली, क्योंकि वो मेरी माँ है, वो हमसे कुछ छुपाती नहीं, जो सच है वही बताती है। विजय धीरे से बुदबुदाया, हाँ हाँ मैं भी जानता हूँ कि वो कितना सच बोलती है।
अरे इतना ही सच बोल रही होती तो आज वो अपने बेटे बहू से अलग नहीं रहती। सुषमा बोली, क्या तुमने कुछ कहा? जरूर तुम मन ही मन मेरी माँ को कोस रहे थे, है ना? विजय बोला, हे देवी, मुझे माफ करो, मैं तुम माँ बेटी के चक्कर में नहीं पड़ना चाहता। मेरी मजबूरी तुम और तुम्हारी माँ दोनों अच्छे से जानती हो, फिर भी मुझे परेशान करने का एक भी मौका नहीं छोड़ती हो। आखिर तुम चाहती क्या हो? सुषमा बोली, सुन लो विजय, मैं अब तुम्हारे बाबूजी को और नहीं झेल सकती। उनकी खांसी की बीमारी बढ़ती जा रही है। हर वक्त मुझे डर लगा रहता है कि उनकी बीमारी कहीं मुझे या मेरे बच्चों को ना लग जाए। विजय बोला, लेकिन सुषमा, वो इस उम्र में कहाँ जाएंगे? अब गांव का घर और जमीन भी नहीं रहा। वो तो पहले ही तुम्हारे कहने पर मैं उनसे बिकवा चुका हूँ, जिसके लिए मैं खुद को हमेशा अपराधी समझता हूँ। सुषमा बोली, अरे तो घर और जमीन की अब उन्हें इस उम्र में क्या जरूरत है? इस उम्र में तो उन्हें तीर्थ करने के लिए घर से निकल जाना चाहिए था, पर नहीं, उनको तो हमें परेशान करना है और इसी घर से चिपक कर रहना है। ऐसा करो, तुम उन्हें हरिद्वार ले जाओ और चुपचाप वहीं छोड़ आना। कम से कम तीर्थ स्थल पर रहेंगे तो अपना परलोक सुधार लेंगे और वहाँ ना जाने ऐसे कितने बूढ़े लोग रहते होंगे। तुम्हें क्या लगता है वे लोग अपनी मर्जी से जाते हैं? अरे सबके बच्चे उन्हें किसी न किसी बहाने से वहाँ छोड़ आते हैं, तो तुम भी वैसा ही करो, इसमें कोई बुराई नहीं है। विजय बोला, पर सुषमा, ये सही नहीं है। मैं उनका इकलौता बेटा हूँ, मैं ऐसे कैसे उन्हें वहाँ छोड़ के आ सकता हूँ? सोचो, किसी को पता चलेगा तो क्या कहेगा? सुषमा गुस्से में बोली, सही गलत का अब मुझे पता नहीं और तुम भी अब सही के चक्कर में मत पड़ो। अपना परिवार देखो, उनकी तो उम्र हो गई है, पर हमें तो अपना जीवन अभी जीना है। और तुम फैसला कर लो कि बूढ़ा बाप चाहिए या बीबी बच्चे चाहिए, क्योंकि मैं ऐसे जिंदगी अब और नहीं जी सकती। अगर तुमने मेरा कहना नहीं माना तो मैं बच्चों को लेकर हमेशा हमेशा के लिए अपने मायके चली जाऊंगी, फिर रहना अपने बूढ़े बाप के साथ। गुस्से में सुषमा ने विजय को खाना तक नहीं दिया और बच्चों के कमरे में जाकर सो गई। अगले दिन भी सुषमा गुस्से में विजय को देख रही थी।
विजय ने जब चाय मांगी तो उसने फीकी चाय लाकर उसके सामने पटक दी और पिता की तरफ इशारा करते हुए बोली, जितना बोला है उतना करो। विजय ने लाचारी में सुषमा की तरफ देखा और अपने पिता रामसेवक बाबू से बोला, बाबूजी चलिए, परसों आपको हरिद्वार घुमाकर लाता हूँ। शुक्रवार को छुट्टी है, शनिवार इतवार मिल जाएगा तो अच्छे से घूमकर आते हैं। विजय ने इतना कहा ही था कि सुषमा के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। रामसेवक बाबू विजय के सिर पर हाथ रखकर बोले, सच में विजय, क्या तुम मुझे हरिद्वार लेकर जाना चाहते हो? जुग जुग जियो बेटा, आज के कलयुग में तुम तो मेरे श्रवण कुमार हो। फालतू में लोग आजकल के बच्चों के बारे में कहते हैं कि वे अपने माँ बाप से पीछा छुड़ाना चाहते हैं। शुक्रवार को विजय रामसेवक बाबू का सामान बैग में डालकर हरिद्वार के लिए निकलने लगा। निकलते समय सुषमा बोली, अपने मन को मजबूत रखना और जो इरादा लेकर जा रहे हो उसे पूरा करके लौटना। विजय ने उदास मन से हाँ में सिर हिला दिया और पिता को लेकर हरिद्वार के लिए निकल गया। हरिद्वार में रामसेवक बाबू विजय का हाथ पकड़कर चल रहे थे। विजय ने कई बार उनसे अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश की, पर रामसेवक बाबू ने बेटे का हाथ मजबूती से पकड़ा हुआ था, जैसे कभी बचपन में वो अपने बेटे का हाथ पकड़कर उसे सड़क पार करवाते थे तो उसका हाथ कभी छोड़ते नहीं थे। विजय ने रामसेवक बाबू के हाथ को झटकते हुए कहा, बाबूजी मेरा हाथ थोड़ा हल्के से पकड़ो, मेरे हाथ में दर्द हो रहा है और मैं कौन सा भागा जा रहा हूँ जो आपने इतनी जोर से मेरा हाथ पकड़ के रखा है। रामसेवक बाबू बोले, बेटा देखो यहाँ कितनी भीड़ है, कहीं तुम खो ना जाओ और जहाँ तक मुझे याद है तुम्हें भीड़ भाड़ वाली जगह में परेशानी होती है तो मेरा हाथ पकड़ के चलो, तुम्हें कुछ नहीं होगा। विजय एक पल को चुप हो गया और सोचने लगा कि आज भी मेरे पिता मेरे बारे में सोच रहे हैं और मैं उनके साथ क्या करने चला था। मैं उन्हें भीड़ में छोड़कर अपने रास्ते चल रहा था और वो भी इनके साथ क्या होगा। बिना सोचे समझे विजय की आत्मा उसे गलत करने को नहीं कह रही थी और सुषमा की बात उसे मजबूर कर रही थी। वो चुपचाप रामसेवक बाबू के साथ चलने लगा। थोड़ी देर बाद रामसेवक बाबू बोले, बेटा चलो पहले गंगा स्नान कर लेते हैं, फिर धर्मशाला चलेंगे। पिता पुत्र दोनों ने गंगा स्नान किया और धर्मशाला चले गए। वहां रामसेवक बाबू विजय से बोले, बेटा, जाने से पहले क्या तुम मुझे थोड़ा सा गंगा जल पिला सकते हो? विजय हैरानी से बोला, क्यों आप गंगा जल मेरे हाथ से क्यों पीना चाहते हैं? रामसेवक बाबू हंसकर बोले, ना जाने मेरा अंतिम समय कब आ जाए और तुम उस वक्त मेरे साथ रहो या ना रहो, तो आज गंगा जल पिला दो, उसके बाद तुम आराम से जा सकते हो। इतना कहते हुए रामसेवक बाबू अपने बिस्तर पर बैठ गए और ठंडी सांस भरते हुए छत को निहारने लगे। तो विजय बोला, बाबूजी आप ऐसा क्यों कह रहे हो? क्या आपको कहीं और घूमने जाना है? पर देखिए बाहर बहुत भीड़ है और एक बात और, मुझे कहाँ जाना है? रामसेवक बाबू हंसकर कहने लगे, बेटा मैं तुम्हारा बाप हूँ जिसे बिना माँ के तुम्हें पाला है, तो तुम्हारे मन की भावनाएं मैं तुम्हारे चेहरे पर पढ़ सकता हूँ। तुम मुझे यहाँ छोड़ने आए थे ना, इसीलिए भीड़ में तुम बार बार हमसे अपना हाथ छुड़ा रहे थे, पर मुझे लग रहा था कि कहीं तुम मेरा हाथ छोड़ोगे तो तुम्हारे साथ कुछ अहित ना हो जाए, इसीलिए। लेकिन अब यहाँ तुम सुरक्षित हो, यहाँ भीड़ भी नहीं है, तो तुम अब आराम से घर जा सकते हो। विजय स्तब्ध रह गया, उसके मुंह से एक शब्द नहीं निकल पाया। वो बस हैरानी से अपने पिता को देखने लगा। तो रामसेवक बाबू बोले, ऐसे क्या देख रहे हो? क्या मैं कुछ गलत कह रहा हूँ बेटा? एक बात याद रखो, बूढ़े बाप को बेटे का साथ और एक छत की जरूरत होती है, पर वो बाप अपने बच्चों की खुशी के लिए खुशी खुशी उस छत को भी कुर्बान कर सकता है। मैंने तुम्हारी और बहू की सारी बातें सुन ली थी। मैं जानता हूँ तुम यहाँ मुझे छोड़कर जाने वाले थे। मैं बस तुम्हारी परेशानी कम करना चाहता था और तुम्हारा सफर आसान करना चाहता हूँ, तो अब तुम जा सकते हो। विजय हैरानी से बोला, बाबूजी आपने सब बातें सुन ली थी, फिर भी मेरी खुशी के लिए आप चुपचाप मेरे साथ यहाँ आ गए और अब मेरी खुशी के लिए आप अपना घर बार छोड़कर इस आश्रम में रहना चाहते हैं। आखिर आप इतना सब कुछ मेरे लिए कैसे कर सकते हैं, जबकि हम आपके साथ बस गलत ही करते रहे। रामसेवक बाबू हंसकर बोले, क्योंकि मैं एक बाप हूँ, आशीर्वाद तो तुम्हें इसीलिए दे रहा हूँ क्योंकि मैं खुद अपने जीवन से तंग आ चुका था और उस तिरस्कार के साथ अब जीने की भी ज्यादा इच्छा नहीं बची है। जब बहू मुझे जीते जी उस घर से और मेरे बच्चे से अलग करना चाहती थी तो मैं क्यों नहीं आता। वैसे भी मर तो मैं उसी दिन गया था जब तुमने बहू की बात मानकर गांव की जमीन और घर बेचने के लिए हमसे दस्तखत करवाए थे। विजय की नजरें शर्मिंदगी से जमीन में गड़े जा रही थी। उसकी आंखों में आंसू बह रहे थे। तो रामसेवक बाबू बोले, बेटा रोने से कोई फायदा नहीं, याद रखो आज मैं यहाँ हूँ, कल तुम्हें और बहू को भी यहीं आना पड़ेगा, क्योंकि तुम्हारे बच्चे भी जानते हैं कि तुमने और तुम्हारी पत्नी ने मेरे साथ क्या धोखा किया। और हाँ, वो बात अलग है कि मैं जीते जी खुद यहाँ आ गया। बस भगवान से दुआ करूँगा कि तुम्हें जीते जी यहाँ कभी ना आना पड़े। अब चले जाओ यहाँ से और मुड़ कर मत देखना। इतना कहकर रामसेवक बाबू ने विजय से मुंह फेर लिया। विजय रामसेवक बाबू के कदमों में गिर गया और बोला, बाबूजी हमें क्षमा कर दीजिए, मैं सच में भटक गया था। मैं आपका अच्छा बेटा नहीं बन सका। आपने माँ के जाने के बाद मुझे कितने प्यार से पाला, पर मैं कभी आपकी नजरों में खरा नहीं उतर पाया। रामसेवक बाबू बोले, बेटा मैं तो तुम्हें उसी दिन क्षमा कर चुका हूँ, क्योंकि मैं एक पिता हूँ। हाँ, मुझे भी परिवार और छत चाहिए थी, पर तुम्हारी खुशी के लिए मैं वो भी तुम पर लुटा सकता हूँ। अब तुम जा सकते हो, अपने परिवार के साथ खुश रहना, यही दुआ करूँगा। विजय रोते हुए बोला, नहीं बाबूजी, आप मेरे साथ चलेंगे। मैं अब सुषमा की कोई भी बात नहीं सुनूंगा। अब मुझे मेरा परिवार नहीं, मेरा पिता चाहिए। रामसेवक बाबू बोले, नहीं बेटा, अब ये संभव नहीं है। पूरी जिंदगी मैं सम्मान के साथ जिया हूँ, तो मुझे धर्म संकट में मत डालो, मेरा बुढ़ापा खराब मत करो। यहाँ कम से कम मैं किसी का तिरस्कार तो नहीं सहूंगा। तुम निश्चिंत रहो, दुनिया को कभी पता नहीं चलेगा कि रामसेवक को उसके बेटे ने धोखे से हरिद्वार छोड़ा। विजय ने रामसेवक बाबू को मनाने की हर कोशिश करके देख ली, पर वो टस से मस नहीं हुए और बोले, जिस घर को मैंने कभी बनवाया, जिस छत के नीचे मैंने अपनी पूरी जिंदगी बिताई, उसे तुम लोगों ने हमसे छीन लिया। तौबा उस छत की मुझे कोई जरूरत नहीं है, रखो तुम। निराश विजय खाली हाथ वहां से लौट आया। विजय को अकेला आया देख सुषमा बहुत खुश हुई, पर विजय के चेहरे की उदासी आगे चलकर उसके जीवन की सच्चाई बन गई। जो विजय पहले हंसता और सबके साथ मुस्कुराता था, अब वो बस काम करता और काम के बाद अपने पिता के कमरे में उनकी यादों के साथ अकेले रहता। उस दिन सुषमा को ये एहसास हुआ कि एक बूढ़े बाप को भी अपने बेटे का साथ और एक छत की जरूरत होती है। आज घर और आज़ादी सब कुछ पाकर भी सुषमा के हाथ खाली के खाली रह गए, क्योंकि उसने एक वृद्ध पिता के सिर से छत ही नहीं छीनी, बल्कि उनके जीने की वजह उनके उनके बेटे से भी अलग कर दिया। दोस्तों, इस स्टोरी को लेकर आपकी क्या राय है, नीचे comment करके जरूर बताइएगा। और अगर कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।